नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम हार्वेस्टिंग तो देखेंगे ही, लेकिन बात करूंगी एक कमेंट के बारे में जो पिछले वीडियो में आया। यूँ साधारणतः मैं कमेंट्स को बहुत सीरियसली लेती नहीं हूँ। आप कोई प्रश्न पूछते हैं तो मैं उत्तर दे देती हूँ, बाकी मैं अपने काम में लगी रहती हूँ, क्योंकि बागवानी मेरी लाइफस्टाइल में है, मेरी हॉबी है और मैं कभी नहीं ऐसी उम्मीद करती हूँ कि ये मेरी हॉबी है तो आप भी इसी हॉबी को अपनाएं। हाँ, अगर आपको अच्छी लगती है gardening तो आप मेरे चैनल पर अपने आप आएंगे। और मेरा मकसद ये है नहीं कि लोगों को ज़बरदस्ती ज्ञान बांटना या कुछ भी। लेकिन एक कमेंट आया, सुनिए आप, और उसमें लिखा है कि ये सब करने के लिए बूढ़ा होने की ज़रूरत है, तब ये करना चाहिए, इतना झंझट और समय किसके पास है, ट्रैफिक में ही टाइम ख़त्म हो जाता है और खर्चा और मगज़मारी, इस इतना सब करने से तो अच्छा है कि बाज़ार में सब मिलता है, यूट्यूब पर सब बढ़िया दिखाते हैं, जबकि <laughs> बल्कि इनको जिनको कोई काम नहीं होता वही किसान बनो और आंदोलन करो। ये एक लाइन मुझे बहुत अजीब लगी कि जिनको कोई काम नहीं होता वही किसान बनो और आंदोलन करो। मुझे ऐसे लोगों की सोच पर तरस आता है। बात मेरी है ही नहीं, मुझसे तो आप जो चाहे सो कह सकते हैं, मैं बिल्कुल भी परवाह नहीं करती, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी बहुत मज़े से अपने हिसाब से जीती हूँ। लेकिन वो किसान जो अन्नदाता है, जो हल चलाता है या ट्रैक्टर से करता है, जो अपना पसीना बहाता है और आप तक भोजन पहुंचाता है, आपको आभारी होना चाहिए। आप दो जून की रोटी खाते हैं तो किसी की मेहनत का परिणाम है वो। अगर किसान उगाएगा नहीं तो आपको पैसों से भी बाज़ार में चीज़ नहीं मिलेगी। बाज़ार में लाने के लिए भी किसान को मेहनत करनी पड़ती है। तो काम तो काम है, आपका काम बड़ा और किसान का काम छोटा। खैर, बहुत सोचने के बाद मुझे ये समझ में आया कि सब में इतनी बुद्धि कहाँ होती है, नहीं है बुद्धि। <laughs> या फिर ये भी लगा कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो इतना अपनी ज़िंदगी से फ्रस्ट्रेटेड है कि वो कहीं भी कहीं भी किसी के भी साथ फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है। और ये एक चिंता का विषय है कि आज की पीढ़ी, पता नहीं युवा है, युवा ही होंगे जब वो बूढ़े होने के इंतज़ार की बात कर रहे हैं, तो आज के युवाओं के ऊपर इतना स्ट्रेस है क्या, या इस तरह की भाषा, इस तरह का समय भी है उनके पास? अगर समय नहीं है तो ये ये कमेंट करने का समय कहाँ से आया?
तो <laughs> वैसे तो मैं चाहती तो इस पर चर्चा नहीं करती, पर मुझे लगता है किसानों के सम्मान से जुड़ी बात है। हम सब मिट्टी का ही हिस्सा हैं। बहुत विस्तार से सोचिए, इसी मिट्टी से उपजे हैं, जैसे पेड़ पौधे उपजे हैं वैसे ही हम भी इसी मिट्टी का हिस्सा है और इसी मिट्टी में मिल जाना है। जो ये ज़िंदगी मिली है इसे दूसरे की कमियां निकालने नुक्ताचीनी में मत गुजारिए। रही बात gardening की, तो भाई जिसको आना है चैनल पर आइए, नहीं आना है तो मत आइए, किसी से कोई दबाव थोड़ी है। बहुत दया आती है मुझे ऐसे लोगों पर जिन्हें ये नहीं पता कि कौन से शब्द कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए या वे अपने जीवन में क्या लक्ष्य पाना चाहते हैं, और या उनके जीवन में बहुत तनाव है या कोई बड़ी कमी है या इतनी कड़वाहट है कि जब वो मुंह खोलते हैं तब ये कड़वाहट ही निकलती है। <laughs> खैर, आ, मैंने प्रश्न का उत्तर दिया या कहें मैंने इस प्रश्न को आप लोगों से साझा किया। अब आप देखिए हार्वेस्टिंग, और जो मैं आपको हर तीसरे चौथे दिन दिखा रही हूँ और आप लोगों को अच्छी भी लगती है। और अभी तक अगर आपने <laughs> सब्जियां ठंड की नहीं लगाई हैं तो आप लगा सकते हैं, फूलों के भी बीज डाल सकते हैं। और मैंने क्या-क्या तैयारी कर ली है ये तो मैं आपसे रोज़ रोज़ ही मतलब शेयर कर रही हूँ। और हमारे यहाँ अभी खूब सारा पानी गिर रहा है, मतलब दो तीन दिन तो बहुत ज़्यादा तेज़ पानी की फोरकास्ट है। सो आ, मैंने अपनी जो seedling बोई है उसको छाया में रख दिया है, नीम ऑयल तैयार कर लिया है, तो पौधों पे स्प्रे कर रही हूँ। एक वीडियो और डाला था आपको। और बरसात की उसमें बरसात की सब्जियों की तैयारी में लग गई हूँ, मिट्टी की तैयारी में लग गई हूँ। बाकी ये इस तरह के एक दो कमेंट आते हैं जो सोचने पर मजबूर करते हैं। मुझे बुरा लगा ऐसा मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि इतनी उम्र तो मेरी है कि इस तरह की बातों का मैं बुरा नहीं मानती, पर इस बात का जवाब होना चाहिए कि इस बात पर विचार होना चाहिए, सोचना चाहिए कि युवा पीढ़ी कहाँ जा रही है, क्या है ज़िंदगी अगर हम नेचर से ही नहीं जुड़ सकते, या जिन्हें ये भी नहीं पता कि जब तक प्रकृति है, जब तक पेड़ पौधे हैं, जब तक ये संपदा है, तब तक हम हैं। जो बायोडाइवर्सिटी का मतलब नहीं समझते, सह अस्तित्व की बात नहीं, सहजीवन की बात नहीं समझते, उनके जीवन का मतलब क्या उद्देश्य है, क्या कहूँ मैं, मेरे पास तो शब्द ही नहीं है कि मैं क्या कहूँ। लेकिन हाँ, सोचना चाहिए, इतनी बुद्धि तो ईश्वर दे। चलिए बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।